हेलो वीवर्स, आज की वीडियो में हम वर्ग का परिमाप और क्षेत्रफल निकालना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम जान लें कि वर्ग होता क्या है। तो वर्ग ऐसी चतुर्भुज आकृति होती है जिसकी चारों भुजाएं क्या होती हैं, आपस में बराबर होती हैं। जैसे ये भुजा अगर आठ सेंटीमीटर है तो बाकी भुजाएं भी हमारी आठ आठ सेंटीमीटर की होंगी। तो इसको निकालने के लिए हमारा जो सूत्र होता है वर्ग का परिमाप बराबर चार गुणा भुजा। ये जो हमारी रेखा होती है या लंबाई होती है, ये क्या होती है, भुजा होती है। तो ये हमारा जो सूत्र है चार गुणे भुजा, ये कैसे आया इसको हम समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमारा कोई एक वर्ग है और वर्ग की एक भुजा की लंबाई अगर हम भुजा मानते हैं तो बाकी भुजाओं की लंबाई भी क्या होगी, भुजा ही हो जाएगी। तो जैसे अगर एक भुजा है तो चारों भुजाओं की लंबाई भुजा ही हो गई। तो जब हम परिमाप निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, पहली भुजा से शुरू करते हुए दूसरी, तीसरी और चौथी भुजा तक हम इसको जोड़ते हैं। जैसे सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, ये हमारी पहली भुजा, इसमें हम जोड़ेंगे ये हमारी दूसरी भुजा, तो हम भुजा लिखते हैं। फिर हम जोड़ेंगे ये हमारी तीसरी भुजा, फिर हम इसमें जोड़ेंगे हमारी चौथी भुजा। तो हमने यहाँ से शुरू करते हुए और यहाँ तक पहुँच गए और हम यहाँ लिख देंगे भुजा। तो ये हमारी चारों भुजाएं यहाँ अब लिखी जा चुकी हैं, जो कि ये हमारी चार भुजाएं हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि इनको जोड़ेंगे। तो हमारी एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा और चार भुजा। तो कुल हमारी कितनी भुजाएं हैं, चार भुजा हैं। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं जोड़ने के बाद, चार भुजा। यहाँ जो है चार भुजा लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ, चार गुणा भुजा। तो हम क्या लिख लेते हैं, चार गुणा भुजा। तो अब आप समझ गए होंगे कि वर्ग का परिमाप का जो हमने सूत्र लिखा था चार गुणे भुजा, ये क्यों लिखा था आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा सूत्र है इसको हम इसके मान को रख के हल करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, चार ये हमारा है, तो चार ये हमारा वैसे का वैसे यहाँ उतर जाएगा। फिर गुणा का चिन्ह है तो यहाँ हम गुणा का चिन्ह दे देते हैं। और ये जो हमारी भुजा है तो भुजा की लंबाई कितनी है, आठ, तो हम यहाँ क्या लिख देते हैं, इसका मान आठ। तो अब हमें यहाँ क्या मिला, चार गुणा आठ, यानी कि चार में आठ से हम क्या करेंगे, गुणा करेंगे। तो जब हम चार में आठ से गुणा करते हैं तो हमें क्या मिलता है, बत्तीस। चार अठे बत्तीस, तो हम क्या लिखेंगे, बत्तीस। इसके बाद यहाँ जो लंबाई की इकाई है वह क्या है, सेंटीमीटर। तो हम यहाँ क्या लिख देंगे, सेंटीमीटर। तो हमने यहाँ सेंटीमीटर लिख दिया। तो इस प्रकार ये जो हमारा वर्ग था जिसकी एक भुजा आठ सेंटीमीटर थी, इसका परिमाप कितना आया, बत्तीस सेंटीमीटर। आइए अब क्षेत्रफल को निकालना सीखते हैं। तो यहाँ भी वैसे ही एक वर्ग है और वर्ग का एक भुजा दिया हुआ है और हमें इसका क्षेत्रफल निकालना है। तो क्षेत्रफल निकालने के लिए हमारा सूत्र क्या होता है, भुजा गुणे भुजा। कहीं कहीं आप देखेंगे तो आपको मिलेगा भुजा स्क्वायर। तो इसका मतलब भी यही होता है, क्योंकि जब दो बार भुजा गुणे भुजा है तो इसको हम भुजा स्क्वायर भी लिख सकते हैं। तो आप बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा। तो फिलहाल अब हम इसको भुजा गुणे भुजा के रूप में ही इसको हल करते हैं। तो सबसे पहले हमारी भुजा का मान यहाँ हम देखें तो कितना है, आठ सेंटीमीटर। तो हम इस भुजा की जगह पे क्या लिख देते हैं, आठ। इसके बाद हमारा ये गुणा का चिन्ह है तो यहाँ हम गुणा का चिन्ह देंगे। इसके बाद भुजा है तो भुजा का मान आपको पता ही है, यहाँ आठ आया है तो हम क्या करते हैं, आठ लिख देते हैं। तो अब आप देखेंगे यहाँ क्या आया, आठ गुणा आठ, यानी कि अब हमें आठ में आठ से गुणा करना है। तो जब हम आठ में आठ से गुणा करते हैं तो हमें क्या मिलता है, आठ अठे चौंसठ। तो हम यहाँ क्या लिख देंगे, चौंसठ। और अब हम इसका इकाई भी लिखेंगे। तो यहाँ चूंकि सेंटीमीटर है, लेकिन जब हम क्षेत्रफल निकालते हैं तो क्षेत्रफल के पहले हम क्या लिख देते हैं, वर्ग। क्या लिखते हैं, वर्ग। और ये सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर उतर जाता है, यानी कि इसकी इकाई क्या हो जाएगी, वर्ग सेंटीमीटर। यानी ये जो हमारा प्रश्न था आठ सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग का क्षेत्रफल, इसका उत्तर हमारा क्या आया, चौंसठ वर्ग सेंटीमीटर। तो ऐसे ही हम वर्ग का क्षेत्रफल और परिमाप निकालते हैं। तो ये एक अभ्यास प्रश्न है जिसके जिसमें आपको वर्ग का परिमाप और क्षेत्रफल निकालना है और वर्ग की एक भुजा आपको पाँच सेंटीमीटर दी हुई है और इसके आधार पे आपको परिमाप और क्षेत्रफल को ज्ञात करना है और इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना भूलें। मिलते हैं ऐसे ही ज्ञानवर्धक अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।